जय हिंद साथियों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का अपने YouTube channel U P R T O U Prayagraj में स्वागत है। साथियों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि यदि आप U P R T U Prayagraj university से आप BA करना का चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं साथियों, आप BA करना चाहते हैं या फिर BA में आप एडमिशन लेना चाहते हैं साथियों, तो आप किस प्रकार से BA में एडमिशन ले सकते हैं, कौन-कौन से यहाँ पे प्रोग्राम आपके अवेलेबल हैं, आज हम आपको लाइव यहाँ पे दिखाने वाले हैं। क्योंकि आपका जो जनवरी सत्र का एडमिशन साथियों, जनवरी 2024 का जो आपका एडमिशन है इस समय चल रहा है, तो यदि आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप इस समय एडमिशन ले सकते हैं। अभी इसका कोई जो लास्ट डेट है उसका कोई नोटिफिकेशन, कोई नोटिस नहीं जारी हुआ है, केवल आपका अभी रजिस्ट्रेशन यानी एडमिशन चल रहा है। तो आप अपने नज़दीकी किसी भी एच सेंटर से जाकर डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हैं। यदि वहाँ से आप एडमिशन नहीं ले पाते हैं तो आप UPRTOU की ऑफिशियल वेबसाइट से आकर ऑनलाइन भी एडमिशन ले सकते हैं। तो किस प्रकार साथियों आप एडमिशन लेंगे, सिंपली जो है आप सबसे पहले UPRTOU की जो ऑफिशियल वेबसाइट है इसे आप अपने मोबाइल या फिर लैपटॉप में ओपन करेंगे, जो भी साथियों आपके पास सिस्टम अवेलेबल है। और जब इस प्रकार से इसका होम पेज आपके सामने ओपन होकर आएगा साथियों, तो आप नीचे आ जाएंगे। नीचे देखिए यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है एडमिशन का, तो सिंपली आप इस एडमिशन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। ठीक है, एडमिशन वाले ऑप्शन पे आप जैसे क्लिक करते हैं या आपके सामने देखिए कुछ इस प्रकार से ओपन होकर आता है। उसके बाद आप नीचे आ जाएंगे। नीचे आ जाने के बाद नीचे देखिए यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है अप्लाई New Admission सीजन जनवरी 2023-24। तो सिंपली साथियों आपको इसी पे क्लिक कर देना है। इस पे आप जैसे क्लिक करते हैं, जो इसका रजिस्ट्रेशन फॉर्म होता है जिसे हम पंजीकरण फॉर्म बोलते हैं, वह हमारे सामने देखिए कुछ इस प्रकार से ओपन होके आएगा। जब हमारे सामने इस प्रकार से यहाँ ओपन होके आएगा तो जो जो डिटेल यहाँ पे मांगेगा वो सारे डिटेल हमें एक एक करके भरना होगा। सबसे पहले हमें कार्यक्रम का विवरण भरना है। कार्यक्रम के विवरण में आपको क्या क्या भरना है साथियों, देखिए सबसे पहले यहाँ पे आपको क्षेत्रीय केंद्र चुनना है। टोटल यहाँ पे 12 क्षेत्रीय केंद्र दिया रहेगा, तो जो आपके नज़दीक में पड़ता है अपनी सुविधा अनुसार उसी क्षेत्रीय केंद्र को आपको यहाँ से चुनना होगा। उसके बाद यहाँ पे अध्ययन केंद्र का नाम दिया गया है, फिर आपका जो अध्ययन केंद्र आपके नज़दीक में होगा उस अध्ययन केंद्र को आप यहाँ से चुनेंगे। फिर यहाँ पे कोर्स का टाइप आप चुनेंगे। तो चलिए हम आपको बताते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम क्षेत्रीय केंद्र चुनते हैं। टोटल यहाँ पे 12 क्षेत्रीय केंद्र दिए गए हैं। हमने आपको पता है जैसे गोरखपुर, लखनऊ, बरेली, प्रयागराज, वाराणसी, गाजियाबाद, मेरठ, आगरा, झांसी, कानपुर, अयोध्या और आजमगढ़। तो जो आपके नज़दीक में पड़ता है उसी अध्ययन केंद्र को आप यहाँ से चुनें। अध्ययन केंद्र को चुनने के बाद, यानी क्षेत्रीय केंद्र को चुनने के बाद साथियों आप इस अध्ययन केंद्र में आ जाएं। अध्ययन केंद्र में जो आपके नज़दीक पड़ता है उसी अध्ययन केंद्र को आप यहाँ से चुनें। अध्ययन केंद्र को चुन लेने के बाद आप नीचे आ जाएं कोर्स के प्रकार में। देखिए यदि आप BA करना चाहते हैं तो आप अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यदि आप एमए करना चाहते हैं तो आप पोस्ट ग्रेजुएट वाले प्रोग्राम पे क्लिक करेंगे। और यदि आप सिंगल सब्जेक्ट से एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप सर्टिफिकेट वाले पे क्लिक करेंगे। और यदि आप डिप्लोमा करना चाहते हैं तो आप डिप्लोमा वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। और यदि आप अवेयरनेस प्रोग्राम करना चाहते हैं तो इसके नीचे देखिए आपको अवेयरनेस का भी ऑप्शन दिया गया है, आप अवेयरनेस पे क्लिक करेंगे। तो चूँकि हमें BA से एडमिशन लेना है तो हम BA वाले ऑप्शन जो यहाँ पे दिया गया है अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम, सिंपली हम इसी पे क्लिक करेंगे, ठीक है। इस पर हम जैसे क्लिक करते हैं उसके बाद हम आ जाएंगे कार्यक्रम के नाम में। देखिए कार्यक्रम के नाम में आ जाने के बाद यहाँ पर देखिए हम देख सकते हैं कि कौन-कौन से प्रोग्राम हैं जिनसे आपका जनवरी सत्र 2024 में एडमिशन जो है चल रहा है, वे कौन-कौन से प्रोग्राम हैं जो यहाँ पे शो हो रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहला जो आपका प्रोग्राम शो हो रहा है वो देखिए BLIS है, यानी bachelor of library and information science. दूसरा आपका B.Sc यानी बैचलर ऑफ साइंस है, यानी बोटनी से आप, जूलॉजी से, केमिस्ट्री से, ठीक है। तो साथियों आप यहाँ पे आकर लाइव जो है यहाँ पे देख सकते हैं कि कौन-कौन से प्रोग्राम हैं जिनसे आपका यूजी कोर्स में क्या है, यूजी कोर्स में यानी आपका BA में एडमिशन हो रहा है, ये कौन-कौन से आपके प्रोग्राम है, वो सारे प्रोग्राम आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। देखिए जो हमने आपको बताया B.Sc यानी बैचलर ऑफ साइंस कर सकते हैं आप, बोटनी से, जूलॉजी से, केमिस्ट्री से आप एडमिशन ले सकते हैं। इसके अलावा देखिए यहाँ पे आपको B.Sc ऑफ बैचलर साइंस दिया गया है, बोटनी, जूलॉजी और बायोकेमिस्ट्री यहाँ पे आपको दिया गया है, इससे भी आप कर सकते हैं। इसके अलावा और भी आप नीचे आएंगे और भी नीचे आने के बाद साथियों यहाँ देखिए नीचे और भी आपको दिया गया है bachelor of science botany chemistry environmental science दिया गया है। इसके अलावा बैच-, बैचलर ऑफ साइंस यानी B.Sc आपको दिया गया है, बोटनी, जूलॉजी, इन्वायरमेंटल साइंस, ठीक है। और भी आप नीचे आएंगे, यहाँ देखिए यहाँ पे आपको और भी आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखिए आपको बैचलर ऑफ साइंस दिया गया है, जूलॉजी, केमिस्ट्री, इन्वायरमेंटल साइंस। यहाँ पर देखिए बोटनी, बायोकेमिस्ट्री, इन्वायरमेंटल साइंस। तो इस प्रकार से यहाँ पे देखिए आपको एक एक करके दिया गया है। हम सबको आपको यहाँ पे सारा डिटेल यहाँ पे आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे देखिए फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ से भी आप कर सकते हैं B.Sc, वो भी आपका यहाँ देखिए हो रहा है। इसके अलावा फिजिक्स, केमिस्ट्री, स्टैटिस्टिक्स भी यहाँ पे अवेलेबल है, ठीक है। इसके अलावा साथियों और भी हम आपको यहाँ पे दिखाते हैं। देखिए यहाँ पे आपका फिजिक्स, मैथमेटिक्स, कंप्यूटर साइंस भी है, फिजिक्स, मैथमेटिक्स और स्टैटिस्टिक्स भी यहाँ पे है, ठीक है, जिनसे आप एडमिशन ले सकते हैं। इसके अलावा देखिए यहाँ पे आपका फिजिक्स, स्टैटिस्टिक्स, कंप्यूटर साइंस भी है, फिजिक्स, केमिस्ट्री आपका इन्वायरमेंटल साइंस भी है, ठीक है। इसके अलावा और भी आप नीचे आ जाएंगे और भी नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए आपका जो, अ, क्या फिजिक्स, कंप्यूटर साइंस और इन्वायरमेंटल साइंस यहाँ पे आपको दिया गया है। इस फिजिक्स, स्टैटिस्टिक्स, इन्वायरमेंटल आपका साइंस दिया गया है। इसके अलावा फिजिक्स, मैथमेटिक्स और इन्वायरमेंटल आपका दिया गया है साइंस, ठीक है। और भी आप नीचे आएंगे तो यहाँ देखिए जूलॉजी और आपका जो बायोकेमिस्ट्री है, environmental science, mathematics, statistics, computer science, ठीक है। यहाँ पे देखिए जिससे भी आपको करना है सिंपली क्या करना है, और यहाँ पर साथियों आप देख सकते हैं, यहाँ पर देखिए आपको बैचलर ऑफ आर्ट दिया गया है, B.Com यानी बैचलर ऑफ कॉमर्स दिया गया है, बी एल I S दिया गया है, B.Sc आपको दिया गया है। B.Sc हमने आपको बताया कि कितने कितने सब्जेक्ट हैं जिनसे आप B.Sc कर सकते हैं। इसके अलावा देखिए बी बी ए दिया गया है, B.Sc दिया गया है, यानी यहाँ पे ये प्रोग्राम आपके शो रहे हैं, तो जिनसे भी आपको यहाँ एडमिशन लेना है, जो भी यहाँ पे प्रोग्राम आपका शो रहा है जिनसे आपको एडमिशन लेना साथियों, सिंपली आप यदि बी ए से एडमिशन लेना चाहते हो आप इस पहले वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। इस पर आप जैसे क्लिक करते हैं, इस पर क्लिक करने के बाद आप नीचे आ जाएंगे, आ जाएंगे कार्यक्रम के वर्ष में। क्योंकि आपका नया एडमिशन है तो आप फर्स्ट ईयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ देखिए आपका ग्रुप यहाँ पे एक दिया गया है, कौन सा, यहाँ पे आपको ग्रुप दिया गया है ग्रुप ए और यहाँ पे ग्रुप बी दिया गया है, दो ऑप्शन आपको यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। आप यहाँ पे देखिए पूरा यहाँ पे आपके सब्जेक्ट्स हो रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए ग्रुप वन से, ठीक है, यहाँ देखिए एक और आपको यहाँ पे दिखा रहा है, क्या दिखा रहा है कि only three subject allowed in B A bachelor of art first year, ठीक है। यानी फर्स्ट ईयर में आपको केवल तीन ही सब्जेक्ट यहाँ से सिलेक्ट करना है, ठीक है। चाहे आप ग्रुप वन से भी सिलेक्ट करते हैं और ग्रुप टू से भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। कैसे, देखिए हम आपको दिखाते हैं, यहाँ पे हमने आपको दिखाया भी, जैसे देखिए हमने ग्रुप ए से कितने सब्जेक्ट सेलेक्ट किए हैं, तीन सब्जेक्ट। अगर हम यहाँ से सिलेक्ट नहीं करना चाहें, मान लीजिए हम इंग्लिश नहीं करना चाहें तो हम हिंदी, संस्कृत, इसके अलावा हिंदी संस्कृत के अलावा और नीचे हम आ जाएंगे, यहाँ से हम जियोग्राफी या फिर हिस्ट्री कोई एक सिलेक्ट कर सकते हैं, दो नहीं सिलेक्ट होगा। देखिए यहाँ पे आपको दिया गया है, क्यों, यहाँ पे देखिए आपको बताया कि only three subject allowed in B A यानी बैचलर ऑफ आर्ट, ठीक है। तो आप केवल तीन ही सब्जेक्ट यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। चाहे आप एक काम और भी कर सकते हैं, जैसे मान लीजिए हम यहाँ से केवल हिंदी सिलेक्ट करते हैं, बाकी हम यहाँ पे हिंदी, हिस्ट्री और जियोग्राफी हम ग्रुप टू से सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो जो भी जिस भी सब्जेक्ट से आपको करना है, जो भी यहाँ देखिए यहाँ पे आपका शो हो रहा है, क्या शो हो रहा है, जिस भी सब्जेक्ट से आपको एडमिशन लेना है, ठीक है, चाहे आप इंग्लिश से, चाहे आप हिंदी, संस्कृत, उर्दू, ठीक है। तो चार सब्जेक्ट यहाँ पे देखिए आपके ग्रुप ए में जो है शो हो रहे हैं, तो इनमें से आप दो सब्जेक्ट चुन सकते हैं, चुनना चाहते हैं तो, नहीं तो एक भी आप चुन सकते हैं, और दो आप ग्रुप टू से चुन सकते हैं, एक आप यहाँ से चुन सकते हैं ग्रुप ए से। उसके अलावा आप नीचे आएंगे ग्रुप बी में, यहाँ से यहाँ से भी देखिए किसी एक ग्रुप से आपको एक सब्जेक्ट चुनना होगा, बाकी दो सब्जेक्ट आप दूसरे ग्रुप से चुनेंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपको दिया गया एंशिएंट हिस्ट्री एंड आर्चालॉजी दिया गया, इकोनॉमी दिया गया, एजुकेशन दिया गया, fashion designing, geography, history, mathematics, philosophy, political science, ठीक है। इसके अलावा जो आपका पब्लिक, यहाँ पे जो आपका लिखा हुआ देखिए पब्लिक एडमिशन, सोशोलॉजी और टेक्सटाइल डिजाइनिंग, तो इतना आपको दिया गया है। इन सब में से आपको देखिए किसी एक को आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा और कोई एक सब्जेक्ट आप यहाँ करेंगे, कोई एक सब्जेक्ट आप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। कहाँ से, यहाँ से, ठीक है, कोई एक सब्जेक्ट आप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन आपको दिया गया है, कौन कौन सा, ऐड पेपर का ऑप्शन। सिंपली आप इस ऐड पेपर वाला ऑप्शन पर उसके बाद क्लिक करेंगे, ठीक है। इस पर आप जैसे क्लिक करते हैं उसके बाद जो आपकी कोर्स की फ़ीस होगी, क्या होगी, जो आपके कोर्स की फ़ीस होगी, देखिए चार हज़ार पाँच सौ रुपये कितना दिया गया है, चार हज़ार पाँच सौ रुपये आपके कोर्स का फ़ीस दिया गया है। ये आपका फ़ीस यहाँ पे शो होगा। इसके अलावा देखिए यहाँ पे एलिजिबिलिटी दिया गया है, क्या दिया गया है, टेन प्लस टू दिया गया है, यानी आप ट्वेल्थ क्या होने चाहिए, आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए, ठीक है। कार्यक्रम की प्रकृति कैसी है, सेमेस्टर वाइज है, ये भी आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा जो है कार्यक्रम का जो माध्यम देखिए हिंदी माध्यम दिया गया है। और भी आप नीचे आएंगे तो जो आपके अनिवार्य पाठ्यक्रम होंगे, यहाँ देखिए जो आपके अनिवार्य पाठ्यक्रम होंगे वो देखिए आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कि फर्स्ट सेमेस्टर में आपके कितने अनिवार्य पाठ्यक्रम हैं, कितने आपके पेपर हैं और कौन कौन से आपके ऑप्शनल कितने पेपर हैं। ऑप्शनल पेपर भी यहाँ पे देखिए दो आपके यहाँ पे ऑप्शनल पेपर शो हो रहे हैं, ठीक है। इस प्रकार से आपका ऑप्शनल पेपर भी यहाँ पे शो हो रखा होगा, ठीक है। और सबसे पहले यहाँ पे देखिए आपको दिया गया है कि स्टेप जीरो वन में एक यहाँ पे दिया गया है, ठीक है, एक दो मान लीजिए इसमें से कोई एक ही आप सेलेक्ट करेंगे जो यहाँ पे ऑप्शनल पेपर आपको दिया गया है। देखिए यहाँ पर देखिए आपको बताया गया, क्या बताया गया है कि only one paper allowed in paper, ठीक है, यानी आप जो यहाँ पे ऑप्शनल पेपर दिया गया है इन दोनों में से कोई एक ही आप क्या कर सकते हैं, इस प्रकार से सिलेक्ट करेंगे फर्स्ट सेमेस्टर जो आपका दिया गया है। इसके अलावा देखिए यहाँ पे सेकंड सेमेस्टर में भी आपका एक दिया गया है, इसमें से कोई एक आप सिलेक्ट करेंगे, दो आप यहाँ नहीं सिलेक्ट कर सकते, ठीक है। क्या सिलेक्ट करेंगे, यहाँ से भी कोई एक ही ऑप्शनल पेपर आप क्या करेंगे, सिलेक्ट करेंगे। तो जो आपको अच्छा लगता है उसी को आप क्या कीजिए, यहाँ पे सिलेक्ट कीजिए, ठीक है। यहाँ देखिए ऊपर आपको दिया गया है, तो टोटल आपका पेपर कितना हो जाएगा, देखिए फर्स्ट सेमेस्टर में आप पेपर भी यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए ये आपका पहला पेपर हो गया S T S C T P zero one, ये आपका पहला पेपर हो गया। इसका अलावा ए सी जी ये आपका दूसरा पेपर होगा, एक आपका ऑप्शनल पेपर हो गया, दो हो गया। यहाँ उसके बाद आपके हो जाएगा यू जी एच आई, ठीक है, तीन, और यू जी पी एस चार, और यहाँ पे यू जी एस टी पाँच, यानी फर्स्ट सेमेस्टर में आपका यहाँ पे पाँच पेपर हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा और भी आप नीचे आएंगे, आप सेकंड सेमेस्टर में भी यहाँ पे देख सकते हैं। सेकंड सेमेस्टर में देखिए आपका S C T C zero two, देखिए एक पेपर ये आपका हो गया, एक आपका ऑप्शनल हो गया, दो, उसके बाद तीन चार पाँच, यानी यहाँ पर भी आपका पाँच ही पेपर, यानी टोटल एक साल में आपके दस पेपर यहाँ पे होंगे, ठीक है, BA में, यानी बैचलर ऑफ आर्ट में, ठीक है। तो यहाँ से आके साथियों आप पता कर सकते हैं कि आपके कितने पेपर होंगे फर्स्ट सेमेस्टर में या फिर सेकंड सेमेस्टर में।
इसके अलावा साथियों आपका जो कोर्स का फीस है वह कितना है, ठीक है, उसकी एलिजिबिलिटी क्या है, सबके बारे में आपको यहाँ से आएंगे तो यहाँ से आपको लाइव एक एक की डिटेल यहाँ पे आपको पता हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद साथियों आप नीचे आ जाएंगे। नीचे आ जाने के बाद देखिए जो आपका व्यक्तिगत विवरण होगा, इसके बाद आप अपना व्यक्तिगत विवरण यानी पर्सनल डिटेल यहाँ पे फिल करेंगे। जैसे आप अपना नाम, अपना फोटो अपलोड करेंगे, सिग्नेचर अपलोड करेंगे। इसके अलावा जो आपके माता पिता का नाम होगा उसको आप इंग्लिश और हिंदी में सब एक एक करके आपको फिल करना होगा, ठीक है। इसको फिल करने के बाद जो आपका मोबाइल नंबर होगा, जो आपका आधार नंबर होगा, ईमेल आईडी होगा, और एक चीज़ और आप ध्यान देंगे, यहाँ से आप अपना कैटेगरी देखिए, यदि आप अपना जनरल कैटेगरी चूज करते हैं तो आपको कैटेगरी सर्टिफिकेट यहाँ पे अपलोड नहीं करना होगा। बाकी अदर आप कोई यहाँ पे कैटेगरी चूज करते हैं, आप दूसरी कैटेगरी है तो उसके लिए आपको यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन आता है कैटेगरी सर्टिफिकेट का, तो यहाँ से आपको अपना कैटेगरी सर्टिफिकेट भी क्या करना होगा, अपलोड करना होगा, ठीक है। इसके बाद साथियों यहाँ पे आ जाएंगे, यदि आप एक्स सर्विस मैन है, वार्ड विंडो है तो कोई एक सेलेक्ट करेंगे, नहीं तो इसको आप छोड़ देंगे। फिर यहाँ पे आ जाएंगे, यदि आप दिव्यांग हैं तो यस कर देंगे, नहीं तो आप नो करेंगे। फिर साथियों आप यहाँ पे अपना ब्लड ग्रुप चुनेंगे, यहाँ से आप अपना धर्म चुनेंगे, यहाँ पे अपना क्षेत्र चुनेंगे, आप गांव से बिलोंग करते हैं या फिर शहर से, यहाँ से अपना राष्ट्रीयता सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे अपना परमानेंट एड्रेस डालेंगे, और यदि आपका एड्रेस सेम है तो जो यहाँ पे आपका एक ऑप्शन दिया गया है चेक बॉक्स पर, इस पर आप इस प्रकार से क्लिक करेंगे, नहीं तो आप अपना दूसरा एड्रेस भी यहाँ पे फिल कर सकते हैं। और जो एड्रेस यहाँ पे फिल करेंगे साथियों, ये एड्रेस आप अपना सही सही बिल्कुल भरिएगा। क्यों? क्योंकि जो आपकी बुक होती है साथियों, क्या होती है, जो आपकी बुक होती है वो आप पोस्ट ऑफिस द्वारा इसी एड्रेस से, जो आप यहाँ पे एड्रेस भरते हैं इसी एड्रेस पर पोस्ट ऑफिस द्वारा आपके पास भेजी जाती है। तो आप अपना एड्रेस बिल्कुल क्लियर और साफ साफ भरेंगे, पिन कोड तो बिल्कुल भी गलत नहीं करेंगे जो यहाँ पे डालेंगे, ठीक है, ताकि आपको बुक जो है वह जल्दी से जल्दी आपके पास भेजी जा सके, ठीक है। इसके बाद साथियों बाकी सारा डिटेल भरने के बाद यहाँ देखिए आप आ जाएंगे एजुकेशनल डिटेल में, यानी जो आपका शैक्षिक योग्यता है, इसमें आप हाई स्कूल का डिटेल और इंटर का डिटेल भरेंगे। एक एक करके जो जो यहाँ पे पूछा है सब डिटेल आपको भरना होगा। और सबको भरने के बाद साथियों लास्ट में देखिए यहाँ पे आपको एक सबमिट का ऑप्शन दिया गया है, इस पर आप उसके बाद सबमिट कर देंगे, ठीक है। सबमिट करेंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन जो होगा वह कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाने के बाद दूसरे स्टेप में आप अपना जो चार हज़ार पाँच सौ रुपये यहाँ पे दिया गया है, ये ऑनलाइन आपको ऑनलाइन पेमेंट करना होगा। उसके बाद अपना प्रिंट आउट निकालेंगे। प्रिंट आउट निकालने के बाद जो आपने अध्ययन केंद्र चुना है साथियों, क्या चुना है, जो आपने अध्ययन केंद्र चुना है उसी अध्ययन केंद्र पर आपको अपनी हार्ड कॉपी क्या होगी, भेजनी होगी। चाहे आप स्वतः ले जाकर जमा कर सकते हैं, चाहे आप पोस्ट ऑफिस द्वारा भी भेज सकते हैं, ठीक है। तो इतना सारा प्रोसेस होता है uprtou prayagraj में यदि आप ऑनलाइन एडमिशन लेना चाहते हैं, ठीक है। इसके बाद साथियों, इसके बाद एडमिशन लेने के बाद जो है आपको आपको बुक मिलती है। क्या मिलती है, आपको बुक मिलती है। बुक मिलने के बाद आपको असाइनमेंट लिखकर जमा करना होता है। असाइनमेंट लिखकर जमा करेंगे साथियों तो उसके बाद आपका टाइम टेबल जारी होगा। टाइम टेबल जारी होने के बाद आपका एग्जाम होगा, ठीक है। एग्जाम होने के बाद साथियों आपका रिजल्ट आएगा।
इतना सारा एडमिशन के बाद का प्रोसेस होता है। ठीक है, तो यदि आपको हमारी छोटी सी इन्फॉर्मेशन, छोटी जानकारी साथियों आपको अच्छी लगी तो आप हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर जरूर करें। और इसके अलावा भी यदि आपके मन में कोई डाउट, कोई क्वेश्चन रह गया तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। फिलहाल साथियों इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।